आज हम बात करेंगे कि आप कैसे अपने मूवी के लिए बेस्ट आक्टर कास्ट कर सकते हैं. कास्टिंग एक बहुत इंपोर्टन्ट प्रोसेस है, जो फिल्म की सक्सेस पर बहुत फरक डालता है. अगर आप गलत आक्टर चूज करते हैं, तो आपकी फिल्म का इंपाक्ट कम हो जाता है, और ओडियन्स को भी इंट्रेस्ट नहीं आता. इसलिए आपको कुछ टिप्स फॉलो करने चाहिए, जो आपकी कास्टिंग को आसान और एफेक्टिव बनाएंगे. आपको अपनी स्क्रिप्ट और कारेक्टर्स को अच्छे से समझना है कि वो किस तरह के हैं, उनका परस्नालिटी कैसा है, उनके गोल्स और मोटिवेशन्स क्या है, और उनके साथ किस तरह की केमिस्ट्री होनी चाहिए. आपको ये भी देखना है कि आपके स्क्रिप्ट में कोई डाइवर्सिटी है या नहीं और अगर है तो उसको कैसे पोट्रे करना है. आपको अपने क्यारेक्टर्स के लिए सूटबल आक्टर्स धूनने में ये सब बाते हेल्प करेंगे. टिप नमबर टू, दू योर रिसेर्च. आपको अपने इंडस्ट्री में कौन से अक्टर्स अवेलिबल है, उनका काम कैसा रहा है, उनके स्किल्स और स्ट्रेंड्स क्या है, और उनके बजट और अवेलिबिलिटी क्या है, ये सब जानना ज़रूरी है. आपको अनलाइन सो सोचल मीडिया, एजिन्स और कास्टिंग डारेक्टर्स से इंफरमेशन ले सकते हैं. आपको अपने स्क्रिप्ट के जौनर और टोन के हिसाब से अक्टर्स शॉर्टलिस्ट करना है. टिप नमबर 3, कॉन्डक्ट अधिशन और कॉल्बाक्स. आपको अपने शॉर्टलिस्ट एक्टर्स को और टोन करवाना है, जिसमें आप उन्हें अपने स्क्रिप्ट के सीन्स पर्फyszर्म करने को बोल सकते हैं. आपको ऑडिशन में अक्टर्स की आक्टिंग एबिलिटी, स्क्रीन प्रेंच, डायलोग डिलिवरी और एक्सप्रेशन देखना है. आपको ये भी दे आपको ये देखना है कि कौन से आक्टर्स आपके स्क्रिप्ट और क्यारेक्टर्स को जस्टिस कर सकते हैं। आपको अपने डिसिशन को आक्टर्स और उनके एजन्स को कम्यूनिकेट करना है और कॉन्ट्राक्ट साइन करवाना है। Thank you for listening and stay tuned for more episodes of Film Eclipse Podcast. Bye!